Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो प्रश्नों की श्रृंखला में आज हम करने वाले हैं क्वेश्चन 131 से, जिसमें आज हम धौलपुर जिला, डूंगरपुर जिला और हनुमानगढ़ जिला, इससे संबंधित जो भी पर्यटन स्थल होंगे उनके बारे में क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो चलिए बहुत ध्यान से आपको देखना है। क्वेश्चन 131 देखिए, वन विहार अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? वन विहार अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? यह धौलपुर जिले में स्थित है, जो कि 24 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 132, मचकुंड नामक पवित्र स्थल किससे संबंधित है? मचकुंड नामक पवित्र स्थल किससे संबंधित है? यह सूर्यवंशीय साम्राज्य के 24वें शासक राजा मुचुकुंद के नाम से संबंधित है। ठीक है, तो नाम जो है वो राजा के नाम पर ही इस पवित्र स्थल का नाम पड़ा। तो ठीक है, याद करने में आसानी रहेगी। अगला है, तालाब ए शाही का निर्माण कब और किस हेतु करवाया गया? तालाब ए शाही का निर्माण कब और किस हेतु करवाया गया? तो यह 1617 ईस्वी में झील का शहजादे सहजा शाहजहां के शिकारगाह के तौर पर निर्माण करवाया गया। तालाब ए शाही का निर्माण जो है वह 1617 ईस्वी में शाहजहां के शिकारगाह के तौर पर करवाया गया। धौलपुर में स्थित प्रसिद्ध तालाब ए शाही क्या है? यह एक खूबसूरत झील है। नेक्स्ट देखिए 135, तालाब ए शाही में सर्दियों में कौन से पक्षी घोंसला बनाने के लिए आते हैं? तो ये जो तालाब ए शाही है तो सर्दियों में यहाँ पर कौन से पक्षी आते हैं? यहाँ पर आते हैं पिंटेड, रेड कॉस्टेड पोच, बतख और कबूतर। ठीक है, पिंटेड, रेड कॉस्टेड पोच, बतख और कबूतर ये सर्दियों में आते हैं। वैणेश्वर मंदिर किस जिले में स्थित है? तो कई बार हम इस क्वेश्चन को देख चुके हैं, हमें पता है डूंगरपुर जिले से संबंधित है वैणेश्वर मंदिर। वैणेश्वर मंदिर किन नदियों के संगम पर स्थित है? तो वैणेश्वर मंदिर जो है वह है सोम और माही नदी। ठीक है, बीच में कभी-कभी कंफ्यूज के लिए जाखम नदी जो है वह है दे देते हैं, लेकिन याद रखना है, देखिए सोम नदी यह भी दो अक्षर है, माही नदी यह भी दो अक्षर है। ठीक है, इस तरीके से आप इनको याद रखिएगा कि सोम और माही नदी इनके संगम पर वैनेश्वर मंदिर डूंगरपुर में स्थित है। वैनेश्वर मंदिर में स्थित शिवलिंग की क्या विशेषता है? वैनेश्वर मंदिर में स्थित शिवलिंग की क्या विशेषता है? शीर्ष से पांच हिस्सों में बटा हुआ है, पांच फीट ऊंचा है और स्वयंभू शिवलिंग तो यह स्वयंभू शिवलिंग है, यानी स्वयं से ही उत्पन्न हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए 139 क्वेश्चन, वैनेश्वर मंदिर के निकट विष्णु मंदिर का निर्माण कब और किसने करवाया? वैनेश्वर मंदिर के निकट जो विष्णु मंदिर है उसका निर्माण कब और किसने करवाया? यह सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में जलकुंवरी के द्वारा करवाया गया। ये कौन थी? मावजी नामक प्रसिद्ध संत की पुत्री थी। कौन? जलकुंवरी। वैनेश्वर मंदिर के निकट प्रसिद्ध लक्ष्मी नारायण मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो डूंगरपुर में ही वैनेश्वर मंदिर के पास में जो लक्ष्मी नारायण मंदिर है उसका निर्माण अजय और वाजे द्वारा करवाया गया। क्वेश्चन 141, वैनेश्वर मंदिर के निकट जो लक्ष्मी नारायण मंदिर है इसका निर्माण करवाने वाले अजय और वाजे थे, ठीक है। ये कौन थे? तो ये मावजी नामक प्रसिद्ध संत के शिष्य थे। अजय और वाजे मावजी नामक प्रसिद्ध संत के शिष्य थे, ठीक है। तो ये पूछा जा सकता है अजय और वाजे जो हैं वो कौन थे। सोम और माही संगम के निकट मेला कब लगता है? यह मेला जो है वो फरवरी में माघ शुक्ल पूर्णिमा को लगता है। अगला है गलियाकोट दरगाह स्थान किस समाज से संबंधित है? तो देखिए रिपीट है क्वेश्चन, हम लोग इस देख चुके हैं इसे। गलियाकोट दरगाह जो है वह दाऊदी बोहरा समाज से संबंधित है, ठीक है। तो बोहरा समाज से संबंधित है गलियाकोट दरगाह। नेक्स्ट देखिए 144, गलियाकोट दरगाह कहाँ स्थित है? गलियाकोट दरगाह कहाँ स्थित है? यह डूंगरपुर में गलियाकोट गांव में स्थित है, डूंगरपुर से अट्ठावन किलोमीटर दूर। गलियाकोट दरगाह गलियाकोट गांव में ही डूंगरपुर से अट्ठावन किलोमीटर दूर स्थित है। गलियाकोट दरगाह किस नदी के किनारे पर स्थित है? यह माही नदी के किनारे स्थित है। यह दरगाह जो है वह माही नदी के किनारे स्थित है। गलियाकोट दरगाह जो है, गलियाकोट दरगाह किस संत से संबंधित है? तो यह सैयद फखरुद्दीन की मजार है, ठीक है। नाम याद रखना है, गलियाकोट दरगाह सैयद फखरुद्दीन संत से संबंधित है। गलियाकोट दरगाह में संत सैयद फखरुद्दीन द्वारा दी गई शिक्षाओं को किस प्रकार उत्कीर्ण किया गया है? तो किस प्रकार किया गया है इसे उत्कीर्ण? इसे दरगाह की दीवारों पर सोने के पानी द्वारा इसे उत्कीर्ण किया गया है।
नेक्स्ट है, डूंगरपुर में स्थित गैब सागर झील के तट पर कौन सा मंदिर है? डूंगरपुर में स्थित गैब सागर झील के निकट पर कौन सा मंदिर स्थित है? यह श्रीनाथ जी का मंदिर है। इसके परिसर में अन्य मंदिर मुख्यतः राज राजेश्वर मंदिर मंदिर स्थित है। तो डूंगरपुर में स्थित गैब सागर झील के पास श्रीनाथ जी का मंदिर है। कालीबंगा किस ज़िले में स्थित है? तो अभी हमने डूंगरपुर ज़िले से संबंधित सभी क्वेश्चन कर लिए, जितने भी पर्यटन स्थल थे। अब हम देखेंगे हनुमानगढ़ जिला। कालीबंगा जो है वह हनुमानगढ़ ज़िले में स्थित है। तो सभी जानते हैं इसका आंसर। कालीबंगा किस कारण प्रसिद्ध है? तो सिंधु घाटी सभ्यता हमने बहुत अच्छे से देखी थी। यह हड़प्पा कालीन सभ्यता के अवशेष के प्राप्ति स्थल होने के कारण प्रसिद्ध है। कालीबंगा में प्राप्त अवशेष किस सभ्यता से संबंधित है? तो वही हड़प्पा और पूर्व हड़प्पा युग से संबंधित है, जो कि 2500 वर्ष ईसा पूर्व से संबंधित मानी जाती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 152 कालीबंगा में 1961 से लेकर उनहत्तर के दौरान प्राप्त का अवशेषों के लिए संग्रहालय का निर्माण कब करवाया गया? यह उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में करवाया गया। तो जो अवशेष थे कालीबंगा में, जो भी प्राप्त हुए अवशेष थे, इसके लिए जो संग्रहालय बना वह उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में बना। कालीबंगा में 1961 से उनहत्तर के दौरान प्राप्त का अवशेषों के लिए निर्मित संग्रहालय में कितनी दीर्घाएँ हैं? तो इसमें तीन दीर्घाएँ हैं, एक पूर्व हड़प्पा काल हेतु और अन्य हड़प, दो हड़प्पा काल हेतु। तो एक जो है वह तो पूर्व हड़प्पा कालीन है और दो जो है वह हड़प्पा काल की हैं, ठीक है, ये तीनों दीर्घाएँ। नेक्स्ट देखिए 154 क्वेश्चन, हनुमानगढ़ का किला किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो यह भटनेर के किले के नाम से जाना जाता है। तो भटनेर का किला कहाँ है? हनुमानगढ़ में है, ठीक है। या हनुमानगढ़ का किला जो है उसे किस नाम से जानते हैं? भटनेर का किला के नाम से। भटनेर का किला में भटनेर शब्द किसका अपभ्रंश माना जाता है? यह भट्टी नगर से बना है, ठीक है। भट्टी नगर से ही यह इसका रूप जो है वो बिगड़ कर क्या बन गया? भटनेर बना। भटनेर का किला किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये तो सभी को पता है, एकमात्र नदी है घग्गर नदी, इसके तट पर भटनेर का किला स्थित है, ठीक है। तो हनुमानगढ़ से संबंधित घग्गर नदी है।
नेक्स्ट है, आईने अकबरी में हनुमानगढ़ के किस किले का उल्लेख मिलता है? आईने अकबरी में हनुमानगढ़ के किस किले का उल्लेख मिलता है? तो यहाँ पर भटनेर का किला, इसका उल्लेख मिलता है। ठीक है, हनुमानगढ़ जिला भटनेर का किला है, घग्गर नदी है, आईने अकबरी में हमें इसका उल्लेख मिलता है। भटनेर के किले का निर्माण किसने करवाया था? भटनेर के किले का निर्माण करवाने वाले कौन थे? राजा भाटी। 1700 वर्ष पूर्व जैसलमेर राजा भाटी के पुत्र भूपत द्वारा, ठीक है, भटनेर के किले का निर्माण जो है वह 1700 वर्ष पूर्व जैसलमेर के राजा भाटी के पुत्र भूपत द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। किन प्रसिद्ध शासकों द्वारा भटनेर के किले पर असफल विजय का प्रयास किया गया? वे शासक कौन थे? तैमूर और पृथ्वीराज चौहान। तैमूर और पृथ्वीराज चौहान, इन शासकों द्वारा भटनेर के किले पर असफल विजय का प्रयास किया गया। किस शासक द्वारा सबसे पहले भटनेर के किले पर विजय हासिल की गई? 1805 में बीकानेर के राजा सूरत सिंह द्वारा यहाँ पर भटनेर के किले पर विजय प्राप्त की गई। तो ये हनुमानगढ़ जिले से संबंधित पर्यटन स्थल समाप्त होते हैं। आप लोग वीडियो को अच्छे से देखना और इसको बार-बार रिवाइज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जल्द ही ये ये वाला जो चैप्टर है आपका कंप्लीट होने वाला है, तो वीडियो थोड़ा सा लंबा है क्योंकि चैप्टर भी काफी बड़ा था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.